Pranahuti तो हमेशा अवेलेबल है।
जी।
जब हम ध्यान करते हैं तो हमारा अटेंशन ईश्वर की ओर जाता है। जब हम कुछ अच्छी किताबें पढ़ते हैं तभी भी ईश्वर की ओर हमारा ध्यान चला जाता है। कुछ अच्छे काम करने जाते हैं, प्रेम से किसी की सेवा करने जाते हैं। अब ये भी लोग चालीस हजार गांवों में गए, अपने प्रशिक्षक लोग, वॉलंटियर्स लोग, और वो बोलते हैं कि ऐसा वातावरण पैदा हो गया उन कि जैसे भंडारा होता है बड़े गुरुओं का, जैसे कैसा एटमॉस्फेयर होता है, वो उन्होंने अनु, अनुभव किया। तो एक बात तो खास है, जब भी हमारा अटेंशन ईश्वर की ओर चला जाता है तो ऑटोमेटिक हमारे वो Pranahuti तो आएगी ही। ईश्वर का ख्याल करना और ईश्वर का ख्याल करना, दो लोगों के बीच में बहुत फर्क होता है। मीरा का याद करना कृष्ण को और हमारे जैसे लोगों को याद, उनकी कृष्ण के बारे में याद करना, उसमें बड़ा फर्क है ना। जो भक्ति से जो याद करते हैं, तड़प से जो याद करते हैं, उनको तो कुछ और ही अनुभूति होएगी। तो साधना कहो, हमारी तपस्या कहो, तपस्या से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमारा, हमारे अंदर भाव कैसा है। भक्ति भाव है, प्रेम है, तड़प है, तो ऑटोमेटिकली ईश्वर आपको ढूंढने ढूंढते आएंगे। हमें ईश्वर की ओर ढूंढ, उनको ढूंढना नहीं है, वो ढूंढते ढूंढते हमारे पास आएंगे। पवित्र हृदय बनाओ, सब सीधा हो जाएगा। Thank you.